आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे सबसे खूबसूरत और सबसे common indoor air purifying plant snake plant कौन से होते हैं। एक तो ये होता है, ये बहुत ही कॉमन है और बहुत ही सुंदर लगता है। और सेकंड चीज़ देखेंगे हम लोग कि इसको रिपोर्ट कब करना है, इसको कब आप डिवाइड कर सकते हैं, कैसे पता चलेगा कि ये अब रूट बाउंड हो गया है। देखिए ये तीनों गमले जो मैंने दिखाए हैं ये तीनों बहुत कॉमन है और बहुत प्रिटी लगते हैं। ये वाला नहीं है, ये वाला है, ये तीन है, एक दो और ये तीन। और इसको फरवरी के महीने में या मार्च के महीने में बहुत अच्छा टाइम होता है। अगर आपका एकदम भर गया है, जैसे ये भर गया है, तब आप इसको डिवाइड करके दो में कर सकते हैं, मार्च में भी कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा गर्मी में अवॉइड करिए क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं लाइक करता है।